नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आसीम आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी को बता दें कि नागलोक की शक्तियां अब आप लोगों के साथ रहने वाला है, जो कि दोस्तों कलयुग का यह सबसे बड़ा चमत्कार होगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह समय आपके जीवन काल के लिए बहुत ही कीमती समय रहने वाला है। आप सभी को बता दें कि नागलोक की शक्तियां आपके साथ कुछ इस प्रकार है कि दोस्तों चारों तरफ आपको बधाइयां मिलना शुरू हो जाएंगे। अब आपको खुशियों की लड्डू बांटने पड़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, कहते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन दोस्तों अंधेर नहीं। आप सभी को बता दें कि जो आपने चाहा है, जो भी आपको अपने जीवन काल में कोई भी चीज की कमी है, वह सभी कमी इच्छाएं अब पूरी होने वाले हैं। अब चाहे कोई भी कितना ताकत लगा ले, कितना भी जान लगा दे, लेकिन अब आपको कोई भी यह खुशखबरी रोक नहीं सकता। कुछ इतना बड़ा चमत्कार आपके जीवन काल में होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यूं कहें तो अब आपके जीवन काल में बहुत ही बड़ा बवंडर आने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में बताई गई हर एक बातों को ध्यान से और अपने कान खोलकर सुनिएगा, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो यह समय आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जिनके बारे में आपको बहुत ही जानना जरूरी होगा, क्योंकि दोस्तों यह समय आपको करोड़पति बनाने वाला समय है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने हैं। अब आप करोड़ों में खेलने वाले हैं, जिसे दोस्तों अब आपका दुश्मन का बाप भी नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ विशेष सावधानियां आपको इन दिनों में रखनी होगी। जाने अनजाने में बड़े गलती करने से भी आपको बचना होगा। आप भूल से भी गलती करेंगे तो दोस्तों नागलोक की कृपा दृष्टि जो आपकी किस्मत में बन रही है उनसे आप चुक जाएंगे और आप अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेंगे, क्योंकि दोस्तों यह समय आपका नसीब चमकने वाला है, क्योंकि नागलोक का नाग देवता आपका रक्षा करने स्वयं आने वाले हैं, आपको सफलता के मार्ग पर खुद लेकर जाने वाले हैं। और दोस्तों कहावत में भी कहा गया है कि विधाता का लिखा कोई भी नहीं टाल सकता। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धरती पर पहली बार इतना बड़ा चमत्कार होने वाला है। आपने पिछले समय में कुछ अच्छे कर्म किए होंगे जिसका फल आपको यह समय मिल रहा है। अब आपका जिंदगी का नया खेल शुरू हो चुका है और यह घटना दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकता। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको ऐसी खुशखबरी अब आपको जीवन में दोबारा नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जो जैसा कर्म करता है उसको वैसा ही भगवान फल देते हैं। दोस्तों मनुष्य अपने जीवन काल में अच्छे कर्म करते हैं तो उनको अच्छा ही फल देते हैं, और जो मनुष्य बुरा कार्य करते हैं, बुरे रास्ते पर चलते हैं तो दोस्तों ईश्वर उनको कभी भी साथ नहीं देते हैं।
जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप अच्छे कर्म किए हैं जो कि दोस्तों नागलोक की शक्तियां आपसे जुड़ी है और यह शक्तियां आपको बहुत ही ऊंचाई पर लेकर जाने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपके आने वाले जीवन में अब कौन सा गलती नहीं करनी है और आपको इन दिनों में किन किन कार्यों को करने से बचने होंगे, किन किन क्षेत्रों से लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और कौन से उपाय करने से आपके जीवन में लाभ की प्राप्ति होगी। भगवान महाकाल के असीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेंगे, दोस्तों महाकाल का असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि शुरुआत करते हैं एक महाकाल के बहुत ही अच्छे विचार से, एक अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी। दोस्तों भगवान कहते हैं कि उदास मत हो, मैं तेरे साथ हूँ। उदास मत हो, मैं तेरे साथ हूँ, सामने नहीं पर तेरे आसपास हूँ। पलकों को बंद कर और दिल से याद कर, मैं कोई और नहीं बल्कि तेरा विश्वास हूँ। इसी के साथ ईश्वर हमें कभी सजा नहीं देते, ईश्वर हमें कभी सजा नहीं देते, हमारे कर्म ही सजा दे देते हैं। इसलिए अच्छे कर्म रखें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह जो एक देवता है आपके साथ छतरी की तरह खड़े हैं, हमेशा आपके साथ चलते हैं, यह आने वाले जीवन में क्या-क्या चमत्कार करेंगे, क्या-क्या संकेत आपको देने वाले हैं, आपके पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं, लव लाइफ, बिजनेस, व्यापार में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं। दोस्तों ध्यान रखें कि आपको राह चलते हुए कोई आदमी जिससे कि दोस्तों अनजान हो, आप उसे कभी नहीं देखे हो और उसे दोस्तों जबरदस्ती आपको टोक के दोस्तों या आपको खुशखबरी के बारे में बोले, कुछ शुभ समाचार के बारे में बोले, तो दोस्तों इससे अच्छा शुभ संकेत हो ही नहीं सकता। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में धन आने से, बरकत होने से यह कोई रोक नहीं सकता। और दोस्तों इनके साथ साथ आपके घर में नंदी बाबा आए और दोस्तों आवाज दे तो दोस्तों उसको कुछ खिलाए बिना जाने न दें। आपके घर में जो भी ताजे बनी हो, रोटी हो या फिर चावल हो, तो दोस्तों उसको अवश्य ही खिलाएं। इससे दोस्तों आपके घर में धन की बरकत होगी। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन पाँच दिनों के अंदर में कोई सांप दिखाई दे या फिर दोस्तों कोई सांप नचाने वाला आए तो दोस्तों उसे भी दर्शन अवश्य कर लें। इससे अच्छा शुभ संकेत नहीं होगा आपके घर में धन आवक की। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि अब पाँच दिनों के अंदर में भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं।
युवाओं को अपने करियर से संबंधित किए गए प्रयासों से संबंधित कोई शुभ समाचार मिलेगा। व्यस्तता के बावजूद आप अपने लिए और परिवार के लिए समय निकाल लेंगे तथा कुछ पारिवारिक महत्वपूर्ण फैसले लेने में भी आपका विशेष योगदान रहेगा। दोस्तों, पिछले कुछ समय में जो काम सोच के रखे थे अब वह चालू कर दें। आपका अवश्य कार्य सफल होंगे और एक चमत्कारी के रूप में आगे भी बढ़ेंगे। दोस्तों, इस समय आपका गृह स्थिति उत्तम बनी हुई है। आर्थिक योजना से संबंधित कोई लाभ आसानी से भलीभूति होगा। धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय व्यतीत करने से आपको सुकून मिलेगा तथा व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। घर के रखरखाव संबंधी योजना बन रही है तो वास्तु समस्त नियमों का भी पालन करना उचित रहेगा। अपने किसी खास हुनर को निखारने का प्रयास करें और आपकी प्रतिभा उभर कर लोगों के सामने भी आएगी। दोस्तों के साथ पारिवारिक गेट टुगेदर रहेगा। समय सुखनामा और मनोरंजन पूर्ण व्यतीत होगा। व्यस्तता भरी दिनचर्या की थकान भी दूर होगी तथा आपसी सलाह मशवरा बच्चों के लिए संबंधित किसी समस्या का भी निवारण होगा। दोस्तों, किसी भी तरह की दुविधा की स्थिति में परिवारजनों की सलाह लेना आपकी परेशानियों को हल करेगा। समय आपके लिए सकारात्मक परिवर्तन ला रहा है। चल रही उथल पुथल से भी राहत मिलेगी। तो दोस्तों, दूसरे के मामले में हस्तक्षेप करने से बचें और अपने ही काम से मतलब रखें। किसी सार्वजनिक स्थल पर वाद विवाद होने जैसी स्थिति बन रही है। कुछ समय आत्ममनन और चिंतन में भी अवश्य लगाएं। घर के वारिस सदस्यों के मान सम्मान और स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। रुपए पैसे के माल में किसी पर भी विश्वास न करें, कोई आपको धोखा भी दे सकता है। संतान की कोई नकारात्मक गतिविधि की पता चलने से मन खिन्न रहेगा, परंतु समस्या को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। दोस्तों, व्यवसाय में इस समय अपनी ऊर्जा और अपने जनसंपर्क को और अधिक विस्तृत करने में लगाएं। आपको कोई नए शुभ अवसर प्राप्त होंगे। मुश्किलों के बावजूद आप कामयाबी हासिल कर लेंगे। आपका गृह स्थिति अनुकूल बनी हुई है। कार्यक्षेत्र में किए गए बदलाव के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, इसलिए पूरी मेहनत और एकाग्रता से अपने काम पर ध्यान दें। व्यवसाय संबंधी किसी भी तरह का लेन देन करते समय बहुत अधिक सावधानी बरतने की जरूरत है। दोस्तों, सरकारी कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होगी। नए कार्य की शुरुआत करने के लिए भी समय अनुकूल है। कोई भी व्यवसायिक निर्णय लेने में लापरवाही न करें, अन्यथा कोई बेहतरीन उपलब्धि हाथ से निकल भी सकती है। व्यावसायिक परेशानियां दूर होगी, कार्य में गति आएगी। कर्मचारी तथा स्टाफ पूरे मनोयोग से कार्य को गति देंगे। किसी अनुभवी व्यक्ति से मुलाकात होगा और व्यावसायिक जानकारियां का आदान प्रदान भी रहेगा। वहीं बात करें तो लव लाइफ की, परिवार में सुखद और प्रेमपूर्ण माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंधों में गलतफहमी ना उपज न दें। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में उचित सामंजस्य रहेगा। युवा वर्ग व्यर्थ के प्रेम संबंधों में समय नष्ट न करके कार्य में पर ध्यान दें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य को लेकर देखा जाए तो त्वचा संबंधी एलर्जी जैसी समस्या बढ़ सकती है। पोल्यूशन और धूप से अपना बचाव रखें।
वर्तमान मौसम की वजह से गले में इन्फेक्शन और खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है। लापरवाही बिल्कुल न बरतें और उचित इलाज लें। दोस्तों अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। तो भगवान शिव को खुश करने के लिए सोमवार के दिन चंदन, अक्षत, दूध, धतूरा, गंगाजल, बेलपत्र या आंकड़े का फूल चढ़ाएं। सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को घी, शक्कर और गेहूं के आटे का भोग लगाएं। इसके बाद उनकी आरती करें। दोस्तों आपके घर में किसी के शादी नहीं लग रहे हो या कोई पुरानी दिक्कतें चल रहे हो तो दोस्तों आज नंदी बाबा को रोटी में गुड़ मिला के खिलाएं। इससे दोस्तों आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। दोस्तों आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग पीला है और भाग्यशाली अंक 8 है। दोस्तों भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।